यहाँ हम बात करेंगे आज pad parichay के बारे में। हिंदी व्याकरण के अंतर्गत pad parichay जो है आपके ये जो सिलेबस में शामिल हो जाता है, टेंथ क्लास से ही शुरू हो जाता है और उसके बाद आगे ये आपसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में भी पूछा जाता है। और pad parichay ऐसा विषय है हिंदी व्याकरण के अंतर्गत जिसको जानने के लिए, समझने के लिए और जिससे संबंधित प्रश्नों को हल करने के लिए आपको हिंदी व्याकरण के ज़्यादातर नियमों की जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर नियमों की जानकारी, अब ज़्यादातर नियमों की, व्याकरणिक नियमों की जानकारी क्यों होना ज़रूरी है pad parichay को समझने के लिए? तो सबसे पहले तो आपको अगर ये पता है कि पद क्या होता है तो आपको ये समझने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगेगा कि pad parichay कैसा विषय है, क्या इस विषय में समझाया जाता है हिंदी व्याकरण के अंतर्गत। पद जो वाक्यों में आने वाले शब्द होते हैं, वाक्य में शामिल जो शब्द होते हैं। अब अगर मैं इसी वाक्य में ले लूँ तो इसको मैं पद बोलूँगी, वाक्य को मैं पद कह सकती हूँ। तो ये हो गया पद। अब इसी के नाम के साथ जुड़ा जुड़ा है परिचय। अब हम किसी को परिचय कैसे देते हैं? अपना अपना नाम, पता, आपने क्या पढ़ाई लिखाई की है, आप नौकरी में है या नहीं, आपके घर परिवार में कौन-कौन है, आपका ए टू जेड जो आपकी जानकारी है आप सब देते हो, तभी आपका एक पूरा परिचय किसी भी व्यक्ति को मिल पाता है जिससे कि सामने वाला आपको जान सके और समझ सके। तो जब हमने इस पूरे विषय का नाम रखा है pad parichay, तो इसका अब क्या मतलब हो गया? पद जो कि वाक्य में शामिल एक शब्द होता है, परिचय जहां पर आपको ए टू जेड अपनी सारी जानकारी देनी होती है। तो pad parichay क्या हो गया? जहां पर हमें पद की एक पूरी जानकारी, डिटेल देनी होती है कि एक वाक्य में ये जो पद है ये क्या है, कैसे है, कितना ये इसका क्या नियम है, किस नियम के अनुसार ये वाक्य में प्रयोग किया गया है और किन किन नियमों के अनुसार प्रयोग किया गया और इसकी स्थिति यहाँ पर ऐसे कैसे बनी है। वही सब मिलकर जो है इसकी एक पहचान बनाते हैं, तो वो pad parichay बन जाता है। जहाँ पर मैंने बात की कि ये एक सेंटेंस है और इस सेंटेंस में मैंने ये वाक्य जो है इसको पद बताया। अब ये वाक्य जो है इस सेंटेंस में वो संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्रिया है, क्रिया विशेषण है। हिंदी व्याकरण के अंतर्गत शामिल जितने भी शब्द हैं उनसे संबंधित इसकी जो भी जानकारी होगी वो सब हमको बतानी होगी। एक शब्द जो है अपनी किसी विशेष स्थिति होने की वजह से ही वाक्य में प्रयोग किया जाता है और एक नियम के अनुसार ही प्रयोग किया जाता है। आपने देखा होगा एक वाक्य है राधा पढ़ती है, बहुत ही छोटा सा वाक्य है। राधा जो है यहाँ पर कर्ता है, पढ़ती जो है जो है वो क्रिया है, इसी में मैं ऐड कर दूं पुस्तक पढ़ती है, तो ये हो जाएगा कर्म। तो ये हिंदी व्याकरण के नियम है जहां पर हम पहले कर्ता का प्रयोग करते हैं, फिर कर्म का प्रयोग करते हैं, फिर क्रिया का प्रयोग करते हैं। अब मैं बोलूं कि बड़ी राधा बड़ी पुस्तक पढ़ती है, तो राधा का की भी हमने पहचान बना दी, बता दी, पढ़ती है भी, पुस्तक भी क्या है यहाँ पर। अब पुस्तक कैसी है, बड़ी है, तो ये इसकी विशेषता बताती है, तो पुस्तक कर्म के आगे विशेषण लग जाएगा। फिर, फिर हमने यहाँ पे देखा कि राधा बड़ी पुस्तक पढ़ती है, बड़ी पुस्तक को धीरे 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 पढ़ती है, तो ये अब इस क्रिया की विशेषता बता रहा है कि वो किस तरीके से पढ़ रही है, बहुत ही स्लो पढ़ रही है, उस बुक को वो पढ़ रही है। तो धीरे धीरे जो क्या हो गया, क्रिया से पहले क्रिया विशेषण लग गया। तो आपके क्या नियम बन गए, आपने देखा यहाँ पर पहले आया कर्ता, फिर उसके बाद आपने देखा कि कर्म, कर्म के लिए ही विशेषण का प्रयोग हो गया, और उसके बाद क्रिया, और क्रिया के लिए क्रिया विशेषण प्रयोग हो गया। तो मेन पॉइंट्स जो है वो ये है, बेसिक सेंटेंस स्ट्रक्चर जो है वो ये हो गया, कर्ता, कर्म और क्रिया। अब राधा क्योंकि यहाँ पे स्त्रीलिंग है, लड़की है, तो इसकी पहचान जो है पूरे सेंटेंस के साथ ही इसकी भी पहचान सबकी स्त्रीलिंग ही हो गई। और एक ही व्यक्ति की बात हो रही है तो एक वचन हो गया। तो ये एक बेसिक पद परिचय बन गया यहाँ पर। अब इसके लिए आपको किन किन चीज़ों की जानकारी लेनी पड़ी, कर्ता क्या है होता है, कर्म क्या होता है, क्रिया क्या होती है, विशेषण क्या होता है, क्रिया विशेषण क्या होते हैं, या फिर लिंग और वचन, जहाँ ये तो आपको सब जगह बताना ही बताना है, बेसिक है ये तो। <clears throat> तो लिंग क्या हो गया, वचन क्या हो गया, आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात परिचय तो आप बेसिक परिचय में दे सकते हैं। किसी भी पद का परिचय अगर आप देने लग जाए तो अच्छा खासा आप एक पद का परिचय दे सकते हैं। अगर और ये सारी बेसिक जानकारी है हिंदी व्याकरण के अंतर्गत। तो अगर आप ये भी जानकारी नहीं देंगे तो आप पद परिचय कर पाने में अपने आप को थोड़ा आपको समस्या हो सकती है। इसीलिए कहा जाता है कि पद परिचय को समझने के लिए उससे पहले हिंदी व्याकरण के जो अन्य विषय हैं उनको समझना बहुत ज़रूरी है। तो शुरू करते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आपको ज़्यादातर इसी चैनल से ही आपको सारे हिंदी व्याकरणिक नियम पता चल गए होंगे, बेसिक जिससे जिसके आधार पर हम जानकारी दे सकते हैं इनकी। तो उसी के आधार पर ही हम पद परिचय को आगे बढ़ाते हुए पढ़ते हैं, इसके बारे में समझते हैं, जानकारी लेते हैं।
एक स्वतंत्र शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होता है, एक स्वतंत्र शब्द जो है, स्वतंत्र यानी एक शब्द अकेला पड़ा है, ये स्वतंत्र है। अब ये किसी के साथ जुड़ा नहीं है, अब कोई मीनिंग भी नहीं दे सकता, जो इसका अपना सेल्फ मीनिंग होगा वही देगा। अब ये किसी वाक्य में ऐड हो जाएगा तो वाक्य के अकॉर्डिंग इसका जो अपना मीनिंग है वो उसको देगा। तो ये स्वतंत्र है यहाँ पर। अब ये वाक्य में प्रयुक्त होता है तब ये पद कहलाएगा। अब ये जब वाक्य में आ गया तो ये पद कहलाएगा और वाक्य में उस शब्द की सभी भूमिकाओं का परिचय देना ही जो है pad parichay कहलाता है। परिभाषा क्या होगी? पद वाक्य में प्रयुक्त प्रत्येक सार्थक शब्द पद कहलाता है। प्रत्येक सार्थक शब्द, सार्थक शब्द कौन से होंगे? जिनका अपना मतलब होगा और एक नियम के अनुसार उस वाक्य में यूज किए गए होंगे, तो वो एक सार्थक शब्द होगा। तो पद वाक्य में प्रयुक्त प्रत्येक सार्थक शब्द पद कहलाता है। पद का परिचय, वाक्य में प्रयुक्त शब्द के भेद, उपभेद, लिंग, वचन, कारक आदि के परिचय के साथ ही वाक्य में प्रयुक्त अन्य पदों के साथ उसके संबंध का भी उल्लेख किया जाता है। pad parichay के अंतर्गत वाक्य में प्रयुक्त पदों को अलग करके प्रत्येक पद का परिचय दिया जाता है तथा उसकी व्याकरणिक विशेषताएं और कार्य बताए जाते हैं, जो कि अभी हमने पहले इस बात को यहाँ पर पढ़ा है, समझा है, आपको बताया गया अच्छे तरीके से किस तरीके से शब्दों को लेना है और उसकी एक बेसिक चर्चा हमने की है कि आप क्या-क्या पहचान बता सकते हैं पहले ही। अब आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, एक फॉर्मेट दे दिया जा रहा है, पद परिचय है, उसमें आप संज्ञा शब्द का परिचय दे सकते हैं, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया शब्द और अव्यय। अव्यय जो कि हमने अभी पिछले भाग में विकारी और अविकारी शब्द पढ़े और विकारी अविकारी के अंतर्गत कई सारे जो हिंदी व्याकरण के नियम हैं वो सारे हमने पढ़े, तो आप उनको ज़रूर एक बार पढ़ लें, उनको समझ लें। अब आप देख सकते हैं कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवें पॉइंट में ही आ रहा है, तो मेन पॉइंट है ये, तो इनकी जानकारी भी होना बहुत ज़रूरी है। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ये तो अभी हमने जब उदाहरण के तौर पर ही एक चीज़ छोटी सी समझी थी तभी वहाँ पे हमने इसकी चर्चा कर ली। अब आप देखेंगे कि अव्यय में ही आपके क्रिया विशेषण आ जाते हैं, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। तो इन सब के आधार पर आप किसी भी पद का एक परिचय दे सकते हैं। अब इन्हीं को एक एक करके एलेबोरेट किया जाएगा कि संज्ञा को कैसे पहचाने, सर्वनाम को कैसे पहचाने, विशेषण कैसे पहचाने, क्रिया कैसे पहचाने। अगर आपको इन सबके व्याकरणिक नियम अच्छे से मालूम है कि ये क्या कहलाते हैं, कैसे इनका प्रयोग होता है, क्या यूज़ है, आप अच्छी जानकारी अगर रखते हैं तो आपको इन सारे नियमों को पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप एक अच्छा pad parichay कर सकने में सक्षम होंगे। लेकिन फिर भी हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं। पहला पॉइंट यहाँ पे लिया गया संज्ञा शब्द का पद परिचय। संज्ञा शब्द के पद परिचय के लिए संज्ञा का भेद, लिंग, वचन, कारक तथा उस शब्द के क्रिया से संबंध को व्यक्त किया जाता है। तो वही बात हो गई। अब आप इसको चाहे इतने टफ वर्डिंग्स के साथ समझा लीजिए या फिर हमने शुरू में जो बात कर ली वो।
अब आपको अगर ये मालूम होगा कि ये शब्द जो है इस वाक्य के अंतर्गत एक संज्ञा है, तो अगर आपको संज्ञा की जानकारी होगी तो आपको ये भी पता होगा व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, और आप वो पहचान सकने की क्षमता रखते हैं तो आप वो भी बता पाएंगे। तो हम जब संज्ञा की जानकारी देंगे तो संज्ञा जब बता पाएंगे तो हम ये भी देखेंगे कि वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है, जातिवाचक संज्ञा है, पुल्लिंग है, एक वचन है। एक संज्ञा से संबंधित हम इतनी जानकारी दे सकते हैं। तो ऐसे ही हमें जितने भी संज्ञा शब्द मिलेंगे, अगर आपको वाक्य में किसी पद का परिचय दे करने के लिए कहा जाएगा तो आप उस पद का परिचय संज्ञा के तौर पर इसी तरीके से दे सकते हैं कि वो संज्ञा है, जातिवाचक है या व्यक्तिवाचक है, पुल्लिंग है, एक वचन है। ये सारी चीज़ें आप उसकी इससे संबंधित बता सकते हैं और इसी तरीके से आप संज्ञा से संबंधित जानकारी दे पाएंगे। फिर उसके बाद हम pad parichay में क्या जानकारी देंगे? सर्वनाम से संबंधित। सर्वनाम शब्द के पद का परिचय के लिए सर्वनाम का भेद, लिंग, वचन, कारक, क्रिया के साथ संबंध तथा पुरुष पर विचार किया जाएगा। मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ। अब मैं जो है यहाँ पर सर्वनाम है, सर्वनाम सबको मालूम है। अब कौन सा सर्वनाम है? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक है, ये पुल्लिंग है, एक वचन है। और चलता हूँ जो वो क्रिया है, ये तो सभी को मालूम है। यह शब्द भी यहाँ पे सर्वनाम है, वो निश्चयवाचक है, अन्य पुरुष है और स्त्रीलिंग है, एक वचन है। बहुत ही आसान है। अगर आप सर्वनाम ये पहचान लें कि यहाँ पे ये इस ये पद जो है ये सर्वनाम है, तो आप उस सर्वनाम से संबंधित जानकारी रखते होंगे तो आप ये बता पाएंगे कि ये पुरुषवाचक सर्वनाम है और या फिर अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है या फिर कौन सा सर्वनाम है या निश्चयवाचक सर्वनाम है, कैसा है। और आपको कारक, आपको वचन और लिंग, ये तो एक बेसिक जानकारी है जो आपको देना ही देना है हर पद से संबंधित। विशेषण से संबंधित जानकारी कैसे देंगे? विशेषण शब्द का pad parichay. विशेषण शब्द के pad parichay के लिए विशेषण का प्रकार, अवस्था, लिंग, वचन, विशेष्य के साथ उसके संबंध आदि का वर्णन करना होगा। विशेष्य भी हमने बताया था जब हमने विशेषण को समझा था, तो विशेषण और विशेष्य क्या है सब बताया है वहाँ पर। अगर आप विशेषण से संबंधित जानकारी रखते होंगे तो आपको यहाँ पर यह पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हमें विशेषण में क्या-क्या बताना पड़ेगा। विशेषण है तो कौन सा विशेषण है, उसका कौन सा प्रकार है, एक वचन है या कौन सा उसका लिंग है या वचन कौन सा है, ये आप सब कुछ स्वयं बता सकते हैं और इसका विशेष्य भी ढूंढ कर बता सकते हैं। जिसकी विशेषता बताया जाए वो विशेष्य होता है। फिर हमने प्रविशेषण की भी वहाँ पे बता बात की थी, जो विशेष जो विशेषण की विशेषता की जाए उसको प्रविशेषण कहते हैं। तो आप सारी जानकारी दे पाएंगे अगर आपको नियमों की जानकारी है अच्छे तरीके से। तो इसलिए नियमों को जरूर पढ़ें, उन्हें दोहराएं, समझें और आप एक वाक्य लेके उसमें से एक पद निकाल के प्रैक्टिस जरूर करें। तो आप आपको यहाँ पे सेंटेंस दिया, हमारे वीर सैनिकों ने जब सब दुश्मनों का नाश कर दिया, तो वीर जो है यहाँ पर विशेषण गुणवाचक है, मूल अवस्था है, पुल्लिंग है, बहुवचन है। सब जो है विशेषण है, वो संख्यावाची है, मूल अवस्था है, पुल्लिंग है, बहुवचन है। यह सपेरा बहुत चतुर है, यह में जो है यहाँ पर आ, ये विशेषण है, सार्वनामिक है। अब ये सार्वनामिक क्यों है? सपेरा जो कि संज्ञा है, अब संज्ञा के साथ भी सर्वनाम लग रहा है, इसका मतलब ये सार्वनामिक विशेषण है। जो कि हमने विशेषण व्याकरणिक नियमों को पढ़ा था तब वहाँ पर बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस चीज़ को समझा है। जरूर पढ़ें आप उसको, चैनल पर वीडियो को सर्च करें, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी एक, उसमें से वीडियो को निकालें और पढ़ें और समझें। तो ये सार्वनामिक विशेषण है, पुल्लिंग है, एक वचन है। पुल्लिंग और ए, लिंग और एक वचन जो है आपको हर जगह बताना है। चतुर जो है वो एक विशेषण है, गुणवाचक है, पुल्लिंग है, एक वचन है, वो सपेरा विशेष्य का विशेषण है। तो इस तरीके से हम विशेषण से संबंधित जानकारी दे देंगे। आगे है क्रिया से संबंधित जानकारी। क्रिया शब्द के pad parichay में क्रिया का प्रकार, लिंग, वचन, वाच्य, काल तथा वाक्य में प्रयुक्त अन्य शब्दों के साथ संबंध को बतलाया जाता है। जैसे राम ने रावण को मारा, मारा जो है यहाँ पर वो क्रिया है, सकर्मक क्रिया है, पुल्लिंग एक वचन है, कर्तृवाचक वाच्य है, भूतकाल है। मारा जो है वो क्रिया का कर्ता राम तथा कर्म रावण है। सवेरे मैं उठा, उठा जो है यहाँ पर क्रिया है, अकर्मक पुल्लिंग है, एक वचन है, कर्तृवाच्य है, भूतकाल है। अब आप ये सब क्रिया से संबंधित जानकारी जो है आप अगर आपको होगी तभी बता पाएंगे। अब मारा यहाँ पर उठा जो है वो किस तरीके से पास्ट के होने का जानकारी दे रहा है, तो भूतकाल है, कर्तृवाच्य है, एक वचन तो है ही, पुल्लिंग है, अकर्मक क्यों है ये हमने पढ़ा ही है, क्रिया है ये आपको मालूम ही है। तो ये जितनी भी जानकारी दी है सब आपके जानकारी से ही संबंधित है, कहीं भी एक्स्ट्रा और टफनेस कुछ भी नहीं है इसमें से। तो इस तरीके से आप जानकारी दे सकते हैं। अब अव्यय से संबंधित जानकारी कैसे देंगे? अव्यय शब्द जो कि क्योंकि लिंग, वचन, कारक आदि से प्रभावित नहीं होता है, इसलिए इसके pad parichay में केवल अव्यय शब्द के प्रकार, उसकी विशेषता या संबंध ही बताया जाएगा। और ये क्यों नहीं होता है, जब हमने अव्यय शब्द पढ़े हैं तब वहाँ पर अच्छे से इसकी चर्चा की है कि इसका वाक्य में प्रयोग करने से उसका ना तो लिंग बदलता है, ना वचन बदलेगा, ना तो किसी प्रकार से वाक्य में बदलाव आएगा। क्यों नहीं आएगा, सारी जानकारी आपको वीडियो में मिल जाएगी। आप जरूर अव्यय से संबंधित जहाँ पे हमने चर्चा की है उस वीडियो को देखें। तो अव्यय में हमारे आते हैं क्रिया विशेषण, भेद तथा क्रिया की जानकारी, दी जाती है। श्याम वहाँ गिरा था, वहाँ जो है वो क्रिया विशेषण स्थानवाचक है। गिरा था, गिरना जो है क्रिया है। कहाँ गिरा है, कहाँ मतलब जगह की बात हो रही है। तो अब ये गिरा की विशेषता हो गया कि क्रिया जो है वो कैसी हो रही है, उस जगह पर हुई है, तो वो स्थानवाचक क्रिया विशेषण हो जाएगा। मैं रोज सवेरे प्राणायाम करता हूँ, रोज जो है वो क्रिया विशेषण तो है लेकिन कैसा, कालवाचक है। प्राणायाम क्रिया का समय बताकर उसकी विशेषता को प्रकट कर रहा है। इसी अव्यय के अंदर ही समुच्चय बोधक आ जाएंगे। भेद तथा जिन दो शब्दों को मिला मिला रहा है उनका उल्लेख होगा। जैसे सीता और गीता बहनें हैं, सीता और गीता बहनें हैं। समुच्चय बोधक के बारे में हमने पढ़ा ही है, किस तरीके से शब्दों को और वाक्यों को, वाक्यांशों को मिलाता हुआ दिखता है। सीता और गीता जो है वो बहनें हैं। तो और जो है यहाँ पे समानाधिकरण समुच्चय बोध एवं बोधक एवं संयोजक अव्यय है। अगला है संबंध बोधक, भेद तथा जिससे संबंध है उस संज्ञा का सर्वनाम का उल्लेख। ट्रेन समय से पहले आ गई, से पहले कालवाचक संबंध बोधक अव्यय जो है वो ट्रेन संज्ञा के समय की विशेषता को बताता है। विस्मयादि बोधक जो कि हमारे इमोशंस को बताते हैं, जो शब्द भेद या भाव का नाम, जैसे वाह कितना सुंदर है, तो वाह शब्द यहाँ पर विस्मयादि है, वो कैसा है, वाह जो है वो खुशी को बता रहा है, दुख को बता रहा है, तो हर्ष सूचक विस्मयादि बोधक अव्यय है। तो इस तरीके से आप pad parichay दे सकते हैं। और अगर आपको इन सारी चीज़ों से चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो आप एक तरीका आजमा सकते हैं। आप अपने साइड में एक बार बनाए लें और जितने भी व्याकरणिक नियमों के नाम जानते हैं सबकी लिस्ट बना लें। संज्ञा है, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, वचन, लिंग, कारक और क्रिया। क्रिया में भी आप प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर सबका लिख सकते हैं। मान लीजिए आपको इतना ही याद आता है सिर्फ, तो आपके सामने जो पद है आप उस पद से संबंधित एक एक करके उस पद को सामने रखें और उसे चेक करें, पढ़ें, समझें और समझने की कोशिश करें क्या वो संज्ञा है, नहीं है, कट कर दीजिए। सर्वनाम है, हाँ है, तो फिर सर्वनाम है तो सर्वनाम लिख दीजिए आप। विशेषण है, नहीं है, कट कर दीजिए। क्रिया विशेषण है, नहीं है, कट कर दीजिए। वचन क्या है, वचन और लिंग तो सबका ही होता है, बहुवचन है। लिंग क्या है, पुल्लिंग है।
कारक है, है तो लिखिए, नहीं है तो नहीं लिखिए। क्रिया कौन सी है, क्रिया है तो लिखिए, अकर्मक है, सकर्मक है, सहायक क्रिया है, प्रेरणार्थक क्रिया है, कौन सी है। और फिर जो आखिर में अगर शब्द आपको मिलता है तो आप उसको देख रहे हैं कि प्रेजेंट में है, पास्ट में है, फ्यूचर में, उस हिसाब से आप क्रिया की जानकारी दे दीजिए। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। और आप पूरा pad parichay तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप कुछ हद तक पद परिचय दे पाने में सक्षम होंगे। आप एक शब्द का, एक पद का जो है एक अच्छा खासा परिचय दे पाएंगे। तो आप इस तरीके से एक साइड बार बनाइए और जितने भी व्याकरणिक नियम आपको याद आते हैं सारे देखिए और उस पद को ध्यान में रखते हुए एक एक को आप चेक करती करते जाइए कि ये है, ये है, ये है, ये है, ये है कि नहीं है। और बाकी तो आपको हमने शुरू में ही तरीका बता दिया है किस तरीके से हम शब्दों को आ, पढ़ते हैं, समझते हैं और उसके बाद एक बेसिक स्ट्रक्चर जो है उसके हिसाब से जो है हम किसी भी पद परिचय को कर सकते हैं, जो कि हमने शुरू में पढ़ा है, जहाँ पे मैंने बताया आपको एक सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है जहाँ पर आपको कर्ता मिलेगा पहले, फिर कर्म, फिर क्रिया। अब कर्ता की भी विशेषता बताई जाएगी या फिर उसकी जगह सर्वनाम का प्रयोग होगा। कर्म के पहले विशेषण लग जाएगा, क्रिया से पहले क्रिया विशेषण लग जाएगा, या फिर आपको यहाँ पर क्रिया से संबंधित और जानकारी, ये सहायक क्रिया है या फिर इसका काल आप बता सकते हैं प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में, और इसके बाद प्रेरणार्थक क्रिया होती है, अकर्मक सकर्मक, सब कुछ बता सकते हैं आप। विशेषण है तो विशेषण में आप क्या कहते हैं, कौन सा विशेषण का प्रकार है, और वचन और लिंग तो आप कॉमन है जिसमें आप हर जगह बताएंगे कि ये कौन सा वचन है और कौन सा लिंग है। तो आपको, और अगर आपको लिंग का भी पता नहीं लगता, कुछ ऐसे शब्द आ जाते हैं, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप वाक्य के अंत में प्रयोग होने वाली जो क्रिया है उस क्रिया को चेक कर लें, उसके हिसाब से आपको पता लग जाएगा कि इस शब्द का लिंग क्या है। तो इस तरीके से आप एक अच्छा पद परिचय कर पाने में सक्षम होंगे। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको हेल्प कर रही होगी, आपको चीज़ें समझ में आई होगी जो हमने आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश की है। तो अगर आपको ये बातें समझ में आई है, आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.